नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस पर इंडिया आपके साथ मैं हूँ का जोल नाराइन शुरुबात करेंगे उत्रप्रदेश के खबरों की बदायों में आग लगने से गेहू की दो सो बिगा फसल जलकर राख हो गई करीब चालिस किसानों को भारी नुकसान हुआ है भूसे में चिंगाली से आसपास की गेहू की फसल पूरी तरह से बरबाद हो गई मूसा ज्वागा थाना श्वेत्र के गाओं मीनकापूर कौर और माजरा के जंगल के पूरी घटना बताई जा रही है बल्यापूर में पूलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है जहां एक पिकप पर लदे आच गौवंश पूलिस ने दौर कर पकड़ लिए गौवंश पिकप से बिहार तसकरी के लिए जा रहे थे मुगविर की सूशना पर पूलिस ने पिकप पर लदे चार गाएं और चार बश्रो को बरामत किया है गारी में बैठे दो तसकर गिरफतार कर लिए गए हैं दो फरार बताया जा रहे हैं पकड़े गए तसकर से पूलिस पूर्ष ताच कर रही है सुपुरा के कूथिया गाओं के बगीजे से गौवंच बरामत हुई बल्या मिया जीवन अविवाइद होने का प्रण लेने वाले हाती सिंग ने शादी रचाली है ग्राम पंचायत मैला रक्षित सीट होने पर आनन फानन में शादी रचाई समाज सेवी जीतेंदर सिंग लंबे समय से ग्राम प्रधान चनाव की ग्राम सभा में काम कर रहे थे और इसकी तैयारी भी कर रहे थे ग्राम प्रधान बनने के सपने को तूटता देख बिना मूरत होने के खरवास में ही साधी रचाली 60 साल के उमर में समासेवी जुतिंदर सिंग ने शाधी रचाई है नई नवेली पतनी का ग्राम प्रधान चनाम में नामंकन की अब तैयारी हो रही है ललितपुर में अग्यात चोरों ने घर को निशाना बनाया सोना चांदी के जेवर नगदी पर हाथ साफ की और फरार हो गए चोर हीरों पुलिस को लगातार चुनावती दे रहा है लेकिन पुलिस हाथ पर हाथ धरे बैटी हूए नजराती है नई बस्ती चौकी शेत्र में तीन दिन में पांच भी बार चोरी की वारदार सामने आई है नई बस्ती चौकी शेत्र आजाद पुरकाई पुरा मामला बिजनौर में कैसे कलियोगी पत्नी जिसने अपने रिष्टदारों के साथ मिलकर अपने ही पती की कतल की साजिश रच डाली वो भी महज इसलिए कि पत्नी उससे प्यार में रोडा बनता जा रहा था मोबाइल सर्विलांस के जरीए पुलिस ने आरोपी पत्नी और दो लोगों को गिरफतार कर हत्या का मामला दर्श कर जेल भेशने के कवायद शुरू करती है और आया में सवच भारत मिशन में घोटाला सामने आया है सवचाले के नाम पर लाखों रुपे का गवन सामने आया आधे अधूरे सवचाले बनवाकर खाना पूर्ती की गई है प्रधान और सचिम ने मिलकर सवचाले में घोटाला किया है अच्छल्दा ब्लॉक के दसेरा ग्राम पंचायत का एक पुरा मामला जिरोजबाद में नगर निगम की सरकारी बुलेरोकार ने बाइक सवार को टकर मार दे जिसमें बाइक सवार युवक गंपी रूप से घायल हो गया घटना से गुसाये लोगों ने एनेस टूप पर जाम लगा दिया सोचना के बाद मौके पर पहुंचे पुलिस ने लोगों को समझा बुज़ा कर जाम कुलवाया और घायल को ट्रामा सेंटर फेज दिया है जहां डॉक्टर ने युवक को आगरा रैफर कर दिया संबल की रजपुरा इलाके में करंट लगने से 20 साल की युवक की मौत हो गई युवक की मौत से परिवार में को हुराम मच गया एगटना रजपुरा थानाशेत रिलाके के गाउं सिंगहौलिक पुल्विब में हुई है जहां 20 वर्षे युवक राजव अपने घर से मौबाइल चार्जिंग पर लगा रहा था इस दोरान मौबाइल चार्जिंग में करंट दोड़ गया इसके जपेट में युवक आ गया और इसकी मौत हो गई और यह में भाजपा पूर्वनगर अधियर शुनागेंदर सिंग सेंगर को तीन साल की सजा सुनाई गई है किशोरी से छेट-छाट के आरोप में जेल फेज़ा गया था पॉक्सो कोट ने 16,000 अर्थ डंड सहीत ये सजा सुनाई है आरदर्शनगर पंचायद अच्छलता में नामी सदस्य भी है आरोपी नागेंदर सिंग प्रताबगण में मुग्बिर की सुचनापर पुलिस ने लगभग 300 पेठी अवैद शराब को जब्त किया है शराब माफिया गुड्डू सिंग के बोरिंग के घर पर पुलिस ने छापे मार कर अवैद शराब को पकड़ा शराब माफिया गुड्डू सिंग फरार बताया जा रहा है प्रताबगण में अब तक जहरीली शराब से लगभग देड़ दर्जन मौतों के बाद से ये जिरत प्रशासन जाकता हुआ नजर आ रहा है सुल्तानपुर में परानी रंजिश में हमला करने पहुचा हिस्ते स्टीटर बम फटने से खायल हो गया अननफानन में उसे इलाज के लिए सामुदाइक स्वासकेंदर ले जाया गया लेकिन हालत गंभीर देख उसे जिलास पतार रेफर कर दिया गया है जो आउसका इलाज चल रहा है वही पुलिस ने भी कारवाई करते विए दोनों पक्षों से 6 लोगों को गिरबतार कर कारवाई शुरू कर दी है संभर में पुरानी रंजिश की चलते दो पक्षों में कहा सुनी हो गई गाली कलोर से शुरू हुआ विवाद और जिसके बाद एक पक्ष ने छट पर चड़कर दूसरे पक्ष के घर पर पत्राप कर दिया इसका वीडियो सोशल मीडिया पर बारल हो रहा है वीडियो में एक यूवक यहात में तवन्चा भी देखा जा सकता है जबकि दूसरा यूवक पत्राप कर रहा है वारर वीडियो का पोलिस हो संग्याल लिया है मामले की जाँच की जा रही है कानपुचेगेरी पोलिस ने ताबर तोड़ दो हुक के बारों में छापे मारी की छापे मारी में दरजनों हुक के जब्त किये गए है भारी मातरा में हुक का समगरी को भी जब्त किया गया हुक का बार से करीब दो दरजन लड़के एक दरजल लड़कियों को रासत में लिया गया है, दोनों संचालकों को भी गिरबतार कर लिया गया सिंग्रोले जिले के चितरंगी के बगदरा कला जुंगल में भीशन आग लगी है करीब 15 घंटे से आग लगी हुई है लेकिन अब तक काबूर नहीं पाए गया है सेक्रो एकड में आग फैलने की आश्रंग का बताई जा रही है आग के चपेट में कई जानवर जीव जन्तू भारी तादात में जनने की आश्रंग का है मौके पर रात में एक फार बिगेट की टीम पहुँची लेकिन सड़क के अभाव में अंदर नहीं पहुँच सकी पुलीसिया कारवाई को कटखरे में खड़ा कर देने वाला एक मामला सामनी आया जिले के थाना बरला इलाके के गाउं के निवासी युव को 26 महीने तक जूटे दुशकर्म के आरोप में जुएंग में रहना पड़ा जिसको डियने डिपोर्ट में निर्दोश साबित कर दिया गया और हाई कोट से 26 महीने बाद जमानत मिली है हात्रस के सासुनी के गाउं बसई काजी में 11,000 की विद्ध तुलाइन का तार तूटने से गेहूं की खड़ी फसल जलकर राक हो गई मौके पर ग्रामिन पहुँचे हैं कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया बताये जो रहा है कि विद्ध विभाग की लापरवाही थी जिसकी वज़ोर से ये पूरा मामला सामने आया है और इसे के साथ यूपी की खबरों में इतना ही आप बनी रहें न्यूज वर्ल इंडिया के साथ